Hello everyone, good morning all of you. Radhe Radhe, जय श्री कृष्णा सभी को। तो कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Naukri Aspirant में। आज हम डिस्कस करेंगे आपके साथ 28 अक्टूबर 2023 की डेली करंट अफेयर्स, जो आपके आने वाले एग्जाम जैसे कि एसएससी सीजीएल हुआ, सीएसएल का हुआ, दिल्ली पुलिस का हुआ या यूपी पुलिस का हुआ, हर एग्जाम के लिए ये करंट अफेयर काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है आपके लिए। तो वीडियो में एंड तक बने रहना फ्रेंड्स। तो चलो शुरू करते हैं हमारी आज की वीडियो। वीडियो को शुरू करने से पहले एक बार वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना। ये था कल का क्वेश्चन जिसका आंसर आपसे पूछा गया था। क्वेश्चन था कि वनडे में सबसे तेज 2000 रन बनाने वाले बल्लेबाज कौन बन गए? आंसर था डी शुभमन गिल बने थे। अब देखते हैं 27 अक्टूबर 2023 के रिवीजन क्वेश्चन। किस शहर में वनों पर संयुक्त राष्ट्र मंच की बैठक आयोजित की गई थी? देहरादून में। भारत निर्वाचन आयोग ने किसे अपना राष्ट्रीय आइकॉन नियुक्त किया? राजकुमार राव को। हाल ही में भारत का कौन सा शहर दुनिया का दूसरा सबसे प्रदूषित शहर बना? मुंबई। हाल ही में किसे अमेरिकी राष्ट्रपति द्वारा प्रौद्योगिकी और नवाचार पदक से सम्मानित किया गया है? तो वो थे अशोक गाडगिल और शुभ्रा सुरेश को। भारतीय नौसेना को सौंपे गए तीसरे स्टील्थ विध्वंस का नाम क्या है? तो वो था इम्फाल। किस देश ने भारत को मुफ्त पर्यटन वीजा प्रदान किया है? श्रीलंका देश ने। किस शहर में सड़सठवां धर्मचक्र प्रवर्तन दिवस मनाया गया है? नागपुर में। किस खिलाड़ी ने विश्व कप इतिहास में सबसे तेज शतक बनाने का रिकॉर्ड अपने नाम किया है? तो वो है ग्लेन मैक्सवेल। विश्व पोलियो दिवस मनाया जाता है 24 अक्टूबर को। किसे भारत की महिला राष्ट्रीय क्रिकेट टीम का मुख्य कोच नियुक्त किया गया है? तो वो है अमोल मजूमदार को। अब देखते हैं हमारी आज की करंट अफेयर। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन इसका, किसे राष्ट्रीय स्तर का सरस आजीविका मेला 2023 का आयोजन किया जा रहा है? तो किस राष्ट्रीय स्तर पर किया जा रही है आज सरस आजीविका मेला 2023 का आयोजन? तो आंसर है हमारे इसमें बी, गुरुग्राम राज्य में किया जा रहा है। गुरुग्राम राज्य में सरस आजीविका मेला 2023 का आयोजन किया जा रहा है। और आपको बता दें फ्रेंड्स ये कहाँ पर है गुरुग्राम में? तो गुरुग्राम के जो लेजर वेंडी ग्राउंड है वहाँ पर ये सत्तरवा दिवसीय मेला आयोजित किया जा रहा है जो 11 नवंबर को होगा, अगले महीने की 11 तारीख को होगा गुरुग्राम में। आज भी इम्पोर्टेंट न्यूज देखते हैं। अब उत्तर प्रदेश के किस शहर में सेरीकल्चर मेले का उद्घाटन किया गया है? तो वह है गोरखपुर। किस शहर में एशिया का सबसे बड़ा अंतर्राष्ट्रीय खाद्य और आतिथ्य मेले का आयोजन किया गया है? तो वह है नई दिल्ली में। किस देश को 2025 में मैड्रिड अंतर्राष्ट्रीय पुस्तक मेले की थीम देश के रूप में आमंत्रित किया गया है? तो वह भारत देश को। किस राज्य सरकार ने अपनी तरह का पहला स्टेट रोबोटिक्स फ्रेमवर्क लॉन्च किया है? तो वह तेलंगाना राज्य सरकार ने।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एयरबेस ने भारतीय एयरस्पेस क्षेत्र में प्रतिभा विकास को बढ़ावा देने के लिए किस आईआईटी के साथ समझौता किया है? आंसर दीजिए, किसके साथ समझौता किया है? तो आंसर हमारा डी, आईआईटी कानपुर के साथ समझौता किया है। एयरबेस ने भारतीय एयरस्पेस क्षेत्र में प्रतिभा विकास को बढ़ावा देने के लिए आईआईटी कानपुर के साथ समझौता किया है, जिसका उद्देश्य क्या है? अनुसंधान और शिक्षा के पहल के माध्यम से भारत के एयरस्पेस क्षेत्र के पे प्रतिभा के पुल को महत्व को बढ़ाना है। और इम्पोर्टेंट न्यूज है इसकी, किस आईआईटी द्वारा तंजानिया में अपना पहला अंतर्राष्ट्रीय परिसर स्थापित किया जाएगा? तो वो आईआईटी मद्रास के द्वारा। हाल ही में विप्रो ने generative AI centre of excellence कहाँ लॉन्च किया? तो वो क्या आईआईटी दिल्ली में। आईआईटी दिल्ली में किस शहर में अपना पहला ग्लोबल कैंपस खोलने जा रहा है? तो वह अबू धाबी। किस देश के राष्ट्रपति ने आईआईटी इंदौर के छात्रों को global best M GOV award प्रदान किया है? तो वह मिस्र देश के राष्ट्रपति ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किसने वैश्विक शिक्षक पुरस्कार 2023 के लिए शीर्ष 10 फाइनलिस्टों में से एक के रूप में स्थान प्राप्त किया है? तो किसने स्थान प्राप्त किया ये आंसर दीजिए। तो आंसर है हमारे इसमें ए, दीप नारायण नायक। दीप नारायण नायक ने शिक्षक पुरस्कार में 2023 के लिए शीर्ष 10 फाइनलिस्टों में एक रूप से एक पहला स्थान प्राप्त किया है। और ये प्रतिष्ठित पुरस्कार आपको पता किसके द्वारा दिया जाता है, आयोजित किया जाता है? तो ये प्रतिष्ठित पुरस्कार यूनेस्को और दुबई के केयर्स के सहयोग से, यूनेस्को और दुबई के सहयोग से यूके में स्थित वर्की फाउंडेशन द्वारा, जो यूके यूनाइटेड में विकसित एक वर्की फाउंडेशन है, उसके द्वारा ये पुरस्कार आयोजित किया जाता है। जो किसको दिया गया है? दीप नारायण नायक को। अधिक इंपॉर्टेंट न्यूज देखते हैं। आईआईटी रुड़की द्वारा किसको खोसला राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो है डॉक्टर कनिष बिस्वाल को। किसने प्रतिष्ठित अंतर्राष्ट्रीय एनी पुरस्कार 2023 दिया गया है? तो यह दिया है थल्ली प्रदीप को। पीएम मोदी को किस देश का सर्वोच्च सम्मान great cross of the legion of the honour दिया गया है? तो ये पुरस्कार दिया फ्रांस देश को। किस राज्य के एनजीओ तपोवन को चिल्ड्रन चैंपियंस अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो है असम राज्य के। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कहाँ भारत के पहले पूर्ण महिला पुलिस स्टेशन के 500 साल पूरे होने का जश्न मनाया गया है? तो कहाँ पर मनाया गया ये जश्न? आंसर दीजिए। तो आंसर है इसका सी, केरल राज्य में। आपको बता दें फ्रेंड्स, जो केरल राज्य में महिला पुलिस स्टेशन है जिसको 50 साल पूरे हो गए हैं, जिसका जश्न मनाया गया है। और आपको बता दें ये पहला पुलिस स्टेशन है जो किसने बनवाया था? ये पुलिस स्टेशन का उद्घाटन पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने कोझिकोड में किया था। केरल के कोझिकोड में इस महिला पुलिस स्टेशन का उद्घाटन किया था, जिसकी पहला सब इंस्पेक्टर थी एम पद्मिनी अम्मा। इसने एम पद्मिनी अम्मा ने इस स्टेशन में कलम पकड़ी थी पहली बार और इस स्टेशन की बागडोर अपने हाथों से संभाली थी और इसका उद्घाटन पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने किया था, जिसके अब पचास साल पूरे हो गए, जिसका जश्न केरल राज्य में मनाया गया है। अदर इंपॉर्टेंट न्यूज़ देखते हैं। उत्सर्जन व्यापार योजना लागू करने वाला भारत का दूसरा शहर कौन सा बन गया? अहमदाबाद। भारत और किस देश ने मिलकर इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंसिंग ब्रिज का शुभारंभ किया है? तो ब्रिटेन देश ने किया है, भारत और ब्रिटेन देश ने मिलकर। किस राज्य में महापाषाण काल की डोमेन साइट पर प्राचीन टेराकोटा मूर्तियां मिली हैं? कर्नाटक राज्य में। किस शहर में भारत के पहले वैदिक थीम वाले पार्क का अनावरण किया गया है? नोएडा में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फ्रेंड्स, आपसे रिक्वेस्ट है एक बार वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना और साथ ही कमेंट करके बताना वीडियो आपको कैसी लगी। क्वेश्चन है, वैश्विक शोध फर्म स्टेटिस्टा के अनुसार फिनटेक यूनिकॉर्न में भारत कौन से स्थान पर है? तो बताइए आंसर, कौन से स्थान पर भारत? तो आंसर हो जाएगा इसका सी, तीसरे स्थान पर है भारत। वैश्विक शोध फर्म फेस्टिव के अनुसार भारत सत्रहवें फिनटेक यूनिकॉर्न के साथ तीसरे स्थान पर है। कितने? सत्रह फिनटेक यूनिकॉर्न के साथ तीसरे स्थान पर है। और बात की जाए यूएसए की, तो आपको बता दें फ्रेंड्स, यूएसए एक सौ चौंतीस फिनटेक यूआईकेन के साथ शीर्ष स्थान पर है। और दूसरे स्थान पर कौन है? दूसरे स्थान पर है यूनाइटेड किंगडम, जो सत्ताईस फिनटेक यूनिटेड यूनिकॉर्न के साथ तीस दूसरे स्थान पर है। और तीसरे स्थान पर हमारा भारत है। तो याद रखना इनको। अदर इंपॉर्टेंट न्यूज देखते हैं। विश्व बैंक के लॉजिस्ट परफॉर्मेंस इंडेक्स दो हज़ार तेईस भारत कौन से स्थान पर रहा है? अड़तीसवें स्थान पर। द हेरिटेज फाउंडेशन के उनतीसवें आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक 2023 में भारत कौन से स्थान पर रहा है? एक सौ इकतीसवें स्थान पर रहा है भारत। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2023 में भारत कौन से स्थान पर रहा है? तो पिचासीवें स्थान पर। साल 2023 में क्रिप्टो को अपनाने के लिए तैयार सबसे बड़े राष्ट्र की सूची में भारत कौन से स्थान पर है? सातवें स्थान पर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान किस राज्य में 124 पीएम श्री स्कूलों का शुभारंभ किया है? तो बताइए आंसर, कहाँ पर, किस राज्य में किया है इन स्कूलों का शुभारंभ? तो आंसर है हमारे इसका ए, हरियाणा राज्य में। केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान मनोहर लाल, सीएम मनोहर लाल खट्टर के साथ मिलकर 124 पीएम श्री स्कूलों का शुभारंभ किया है हरियाणा राज्य में। और आपको बता दें फ्रेंड्स, इन स्कूलों में स्मार्ट कक्षा और सूचना और संचार प्रौद्योगिकी पाठशाला के साथ डिजाइन किया गया है। इन स्कूलों को किसके साथ डिजाइन किया गया है? इसमें स्मार्ट कक्षा है, सूचना और संचार प्रौद्योगिकी पाठशालाओं का प्रयोग किया गया है इसमें, जो हरियाणा राज्य में किया गया इसका शुभारंभ। अदर इंपॉर्टेंट न्यूज देखते हैं। किस राज्य सरकार ने पद्म पुरस्कार विजेताओं को दस हजार रुपये मासिक पेंशन देने का फैसला किया है? तो वो है हरियाणा राज्य सरकार ने। सौ प्रतिशत विद्युतीकृत रेलवे नेटवर्क वाला भारत का पहला राज्य कौन बनेगा? हरियाणा। किस राज्य केंद्र शासित प्रदेशों ने integrated water resource action plan 2023 से 25 लॉन्च किया है? वो किया हरियाणा राज्य ने। किस राज्य सरकार ने दयालु योजना शुरू किया है? हरियाणा राज्य ने शुरू किया ये योजना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैबिन केंद्रीय कैबिनेट ने जमरानी बांध परियोजना को मंजूरी दे दी है, तो ये किस राज्य से संबंधित है, ये आपसे पूछा है। तो बताइए आंसर, किस राज्य से संबंधित है ये जमरानी बांध परियोजना? तो फ्रेंड्स इसका आंसर हो जाएगा हमारा सी, उत्तराखंड राज्य से। उत्तराखंड राज्य में है ये जमरानी बांध परियोजना, जो केंद्रीय कैबिनेट ने इसको मंजूरी दे दी है इस परियोजना को, जो उत्तराखंड राज्य में है। और आपको बता दें ये परियोजना मार्च 2028 में पूरी होने वाली है और इस परियोजना को पूरी होने बनाने में कितने रुपए का खर्च आया है? दो हज़ार पाँच सौ चौरासी करोड़ रुपए का खर्च किया जाएगा इस परियोजना को बनाने में, जो उत्तराखंड राज्य में बनाया जाएगा, जमरानी, जिसका नाम जमरानी बांध परियोजना है। मार्च दो हज़ार अट्ठाईस में ये पूरी हो जाएगी, जिस पर दो हज़ार पाँच सौ चौरासी करोड़ रुपए का खर्च किया जाएगा। याद रखना ये। अदर इम्पोर्टेंट न्यूज है, भारत के किस राज्य में दुनिया का पहला थ्री डी प्रिंटेड मंदिर बनाया जाएगा? तेलंगाना राज्य में। भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण ने किस राज्य में एक सौ चौरासी मिलियन वर्ष पहले बने भारत के सबसे बड़े प्राकृतिक आर्क को खोजा है? ओडिशा राज्य में। भारत और किस राज्य में 2025 तक दुनिया का सबसे बड़ा रामायण मंदिर बनाया गया है? तो वह बिहार राज्य में। किस राज्य में सी हैरियर संग्रहालय का उद्घाटन किया गया है? आंध्र प्रदेश राज्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इंडिया मोबाइल कांग्रेस के सातवें संस्करण का आयोजन कहाँ किया गया है? तो बताइए आंसर, कहाँ पर किया गया है इस सातवें संस्करण का आयोजन? तो फ्रेंड्स इसका आंसर हो जाएगा हमारा बी, नई दिल्ली में। इंडिया मोबाइल कांग्रेस के सातवें संस्करण का आयोजन मुंबई में किया गया है। और किसके द्वारा किया गया है? पीएम नरेंद्र मोदी ने भारत मंडपम में इंडिया मोबाइल कांग्रेस 2023 के सातवें संस्करण का उद्घाटन किया है।
नई दिल्ली में। और ये कब से? सत्ताईस से लेकर उनतीस अक्टूबर तक इसका आयोजन रहेगा। और इसकी थीम होगी, इंडिया मोबाइल कांग्रेस की थीम क्या है? ग्लोबल डिजिटल इनोवेशन। इसकी थीम यह है ग्लोबल डिजिटल इनोवेशन, जिसका सातवां संस्करण आयोजन किया गया है नई दिल्ली में, याद रखना। अदर इंपॉर्टेंट न्यूज़ देखते हैं अभी। किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश की पुलिस ने साइबर कांग्रेस पहल लॉन्च किया है? तेलंगाना राज्य ने। कौन सा देश विश्व की सबसे बड़ी आई U C N विश्व संरक्षण कांग्रेस 2025 की मेजबानी करेगा? यूएई देश। वर्ल्ड स्पाइस कांग्रेस का चौदहवां संस्करण 16 से 18 फरवरी 2023 को कहाँ आयोजित किया गया है? मुंबई में। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू द्वारा कहाँ पर दूसरी भारतीय चावल कांग्रेस का उद्घाटन किया गया है? तो ये किया गया है कटक में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, विश्व स्तरीय दृश्य विरासत दिवस मनाया जाता है, तो बताइए आंसर, कब मनाया जाता है ये दिवस? विश्व स्तरीय दृश्य विरासत दिवस। तो फ्रेंड्स इसका आंसर हो जाएगा हमारा सी, कब मनाया जाता है? 27 अक्टूबर को। हर साल 27 अक्टूबर को विश्व स्तरीय दृश्य दिवस विरासत दिवस मनाया जाता है। अदर इंपॉर्टेंट न्यूज इसकी, 5 अप्रैल को राष्ट्रीय समुद्री दिवस मनाया जाता है और अंतर्राष्ट्रीय अंतरात्मा दिवस भी 5 अप्रैल को ही मनाया जाता है। 7 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस और 10 अप्रैल को मनाया जाता है विश्व होम्योपैथी दिवस और 11 अप्रैल को क्या मनाया जाता है? तो 11 अप्रैल को मनाया जाता है राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस। 17 अप्रैल को विश्व हीमोफीलिया दिवस और 18 अप्रैल को मनाया जाता है विश्व विरासत दिवस। 21 अप्रैल को मनाया जाता है राष्ट्रीय सिविल सेवा दिवस। तो याद रखना इन सभी डे को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस कंपनी ने महिला डिलीवरी पार्टनर्स के लिए मातृत्व बीमा योजना आरंभ किया है? तो बताइए किस कंपनी ने की है ये योजना आरंभ? आंसर है ए, जोमेटो ने। जोमेटो कंपनी ने महिला डिलीवरी पार्टनर्स के लिए मातृत्व बीमा योजना आरंभ की है, जो कि गर्भावस्था से संबंधित खर्चों के लिए वित्तीय सहायता प्रदान करेगी गर्भवती महिलाओं को। आगे इंपॉर्टेंट न्यूज इसकी, किस भारतीय कंपनी को दुनिया की सबसे प्रशंसित कंपनियों की सूची में शामिल किया गया है? तो वह है टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज। किस फाइनेंस बैंक ने भारत का पहला voice visual vernacular banking app launch किया है? तो वो है उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक। किस बैंक ने हाल ही में इलेक्ट्रॉनिक बैंक गारंटी योजना शुरू की है? तो वो है इंडियन ओवरसीज बैंक। मार्च 2023 में किस कंपनी ने 26.7 करोड़ डॉलर के निवेश के बाद एयर इंडिया समूह में 25.1 प्रतिशत हिस्सेदारी ली है? तो वो है सिंगापुर एयरलाइंस ने।
आज का क्वेश्चन है हमारा, जिसका आंसर आप सभी कमेंट सेक्शन में बताना है। किस शहर में देश का पहला नौसेना शौर्य संग्रहालय बनाया जाएगा? तो ये किस देश में बनाया जाएगा, शहर में बनाया जाएगा, इसका आंसर आप सभी को कमेंट सेक्शन में बताना होगा। सामान्य ज्ञान डोज देखते हैं। निजामुद्दीन औलिया किस तुगलक से समकालीन थे? तो वो थे गयासुद्दीन तुगलक के। सारनाथ स्तंभ का निर्माण किसने करवाया? अशोक ने। अशोक के सारनाथ स्तंभ के निचले भाग में कौन कौन से जानवर निरूपित है? तो हाथी, घोड़ा, सांड और सिंह, ये सारनाथ स्तंभ के निचले भाग पर निरूपित है। किसने सहिष्णुता, उदारता और करुणा के त्रिविध आधार पर राजवंश की स्थापना की है? तो वह अशोक ने। अशोक ने कहा चोल, पांड्य, केरल पुत्र और सती पुत्रों को अपनी पड़ोसी शक्तियों के रूप में उल्लेख किया है? तो वो क्या है? शिलालेख सेकंड में। अशोक के अभिलेख में उसके किस एकमात्र पुत्र की चर्चा की गई है? तो किस अभिलेख में है? तीवर अभिलेख में उसके एकमात्र पुत्र की चर्चा की गई है।
तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो आप सभी को कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। साथ ही वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर कर देना। पीडीएफ्स और नोट्स के लिए भी आप हमारी वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। हमारी वेबसाइट है W W W dot Naukri aspirant dot com.
Thank you friends, bye bye, Radhe Radhe, take care.